हलो एवरीवन वेलकम बेक टू माई चैनल आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूए नाइट गाउन की कटिंग और स्टीचिंग तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैंने अपने कपड़े को लंबाई में इस तरह से फोल्ड कर लिया हैं यहां मैंने कपड़े को चार भाग में फोल्ड किया है जितनी भी चोड़ाई हमें रखनी है उसकी उतनी चोड़ाई लेकर हम इससे इस तरह से चार भाग में फोल्ड कर देंगे अब हम इसक का शोल्डर का निशान लगा रही हूं इसी में से हम नेकविड निकालेंगे देखे इस तरह से हम सिधा निशान लगा लेंगे अब इसके बाद हम यहां लंबाई में आर्म होल का निशान निकालेंगे यह ध्यान रखेगा हमारी खुली भाग की तरब हम आर्म होल का निशान लगाया है देखिए यहां 8 इंची का एक में निशान लगा लूँगे अगर आप यहां पर इससे भी हेवी चेस्ट का अगर निशान लगाएंगे तो जो अमारा आर्म होल का निशान है वो हम 9 इंच पर लगाएंगे देखिए इस तरह से हमने हमारा आर्म होल का निशान लग कश लगा लिए अभीस में हम् गोलाई देंगे गोलाई भी हमें यहाँ पर एक या डेर इंच की गोलाई देनी एक तरह से मिलें यहाँ पर गोलाई देदी है प gelir Yeah कि अभर इसके बाद हम नेग का निशान लगाएंगे तो देखिए सबसे पहले हमें यहाँ पर आर्मोल का जो हमारी शोल्डर है कंदी रहेगी उसका निशान हम लगा लेंगे बाकी जो भी हमारा कपड़ा बचेगा उसे हम नेक वीड निकालेंगे देखे इस तरह से मैं यहाँ कंदी के लिए 5 इंच का निशान लगा रही हूँ इस तरह से हम कंदी के लिए 5 इंच का निशान लगा लेंगे अब हम हमारा जो बंद भागे उसकी तरफ हम हमारे नेक की लंबाई पर निशान लगाएंगे तो यहाँ आप आपके हिसाब से आपके नेक की लंबाई कितनी चाहिए वो आपके हिसाब से आप यहाँ निशान लगा लीजी मैंने यहाँ नेक की जो लंबाई है वो 5 इंच रखी है मुझे बड़ा नेक नहीं चाहिए यहां चोटा नेक चाहिए था तो मैंने यहां पर नेक की लंबाई इस तरह पांच इंच रखी और जो हमने यहां कंधी का निशान लगाया था उससे हम इस तरह से गोलाई देते हुए इसको मिला देंगे देखिए यहां मैंने इसको इसे गोलाई देते हुए मिला दिया है अब हम इसके बाद हम नाइटी की लंबाई पर निशान लगाएंगे लंबाई पर निशान आप अपनी लेंथे के हिसाब से लगाईए आपको कितनी लंबाई चाहिए उसके बाद हम जो भी हमारी लंबाई रहेगी उसमें हम तीन इंच प्लस कर देंगे अगर आपको नीचे से कम फोल्ड करना है तो आप दो इंच प्लस कीजिए और अगर आपको नीचे से ज्यादा फोल्ड करना है तो आप उसे तीन इंच प्लस कर लीजिए अपनी पूरी लंबाई में इसके बाद हम अपने निश अब हमारा जो ये गले वाला भागे इतना कोड़ा घुल में चांव् men हैं यहमें गांती होुचेके इसके बाद हम इसकी स्लिव के लिए मैं चार भाग में कपड़ा इस चरा से बिछा लिया है सबसे पहली हम कपड़े की लंबाई लेंगे जितनी लंबाई हमें रखनी उसकी उसमें 18 प्लस करकर यहां उसकी फूर लंबाई पर निशान लगा लेंगे इसके बाद हम यह खुले भाग में इस तरह से दो इंच का निशान लगाएंगे दो इंच हमें कम करना है देखिए इस तरह से खुले भाग में हम दो इंच को कम करकर निशान लगाकर इसके गोलाई में कट कर लेंगे देखिए इसके बाद हम सबसे पहले नाइटी का गला तैयार करेंगे तो इस तरह से हम गले में प्लेट्स डालेंगे जो हमारे शुल्डर की निशान है यहां से हम प्लेट्स डालेंगे जो भी हमारे एक्स्रा कपड़ा है उसकी हम प्लेट्स लगा लेंगे देखिए इस तरह से प्लेट्स लगाते हुए हम गला तैयार कर लेंगे हमारा जो शुल्डर का निशान है उससे आगे जो भी बचाएं कपड़ा उसमें हम प्लेट्स लगा देंगे देखिए अब हमारा यहाँ पर गला तैयार हो चुका है इसके बाद हम गले में उरे पट्टी लगाएंगे हमने यहाँ पर उरे पट्टी काट लिए इसको हम इसे उपर से लगाते हुए पलट देंगे देखिए इस सरसे हम उरे पट्टी को पलट कर उपर से शिलाई लगा देते हैं जैसे हम ब्लाउज में पाइपिंग लगाते हैं उरे पट्टी को पलट देते हैं और निचे से चिलाई लगा देते हैं वेसे ही हमें इसका गला तयार कर लेना है देखिए हमने यहाँ पर इसका गला तयार कर लिया है ऐसे ही हमें बेक और फ्रंट दोनों भाग को तयार कर लेना है दोनों बादों के गाले को बनाने के बाद हम यहां पर इस तरह से हिनको कंद्ट अटेज कर देंगे उसके फेले हम प्रंट पार्ट है उसके गाल में इस तरह में यहां पर फ्रिल लगा नहीं हम फ्रंट पार्ट के गले में ही सरसे फ्रिल अटेच करेंगे आप चाहें तो इसे प्लेन भी रखें ऐसा ही इसके बाद हम इन दोनों की कंदियों को अटेच करेंगे हमारे फ्रंट पार्ट और बेक पार्ट को इस तरह से कंदियों से अटेच कर लेंगे और अटेच कर लेना है अटेज करने के बाद इसमें सिर्व हमें सीधी सिलाई लगानी होती है इसमें हम फिटिंग नहीं देंगे नाइटी जो होती है लूज होती है तो हम जो हमारी स्लीव उसमें फिटिंग देते हुए इस तरह से लंबाई में हम इसको दोनों साइट सिलाई लगा लेंग और bottom में भी हम यहाँ पर इस तरह से इनको fold कर लेंगे I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको आए मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को like कीजी अपने family और friends के साथ share कीजी और मेरे channel को subscribe कीजी Thank you for watching